आज बहुत ज़रूरी काम लेकर मैं बालकनी में आई हूँ और काफ़ी डेढ़ दो घंटे से लगी हूँ। देखिए एक एक पॉट को हटा के पहले क्लीन की हूँ। इससे क्या होगा, बरसात में जो भी मिट्टी उट्टी गिरता है तो साफ़ सफाई करना बहुत ज़रूरी है अगर बालकनी में आप प्लांट लगाते हैं तो। और सबका पत्तियों को हटाई हूँ, जो भी पीला ये सब होके गिरा है। कुछ Cutting को मैं इधर उधर की हूँ। देखिए कलेंचो लगभग एक टब में मैं रखी थी और आप लोग से काफ़ी वीडियो में दिखाई थी। तीस से चालीस चालीस प्लांट था, लेकिन सब गल चुका था और जो बचा है उसको मैं पेंट के डब्बे में अभी लगा दी सैंडी सॉइल बना के। और देखिए एक कोलियस, एक दो तीन दिन पहले ही मैं वीडियो में दिखाई थी, काफ़ी बड़ा बड़ा ये डब्बे में लगा हुआ था चॉकलेट का, तो उसको मैं अभी खाली की हूँ। और क्यों की हूँ अभी दिखाऊँगी। देखिए सब बॉटल का कर दी एरिया इधर, और ये जो बालसम है इसको धूप में ले जाऊँगी। और देखिए इस सब में कोलियस लगा हुआ था, अभी सब डब्बे को खाली करके इसमें मिट्टी भरी हूँ, बहुत अच्छा मिट्टी बनाई हूँ। और देखिए कुछ इधर जो गमले रखे हुए थे उसको भी खाली की हूँ, क्योंकि इधर मैं पूरा बेस्ट से ही गार्डन बनाऊँगी। और देखिए कलेंचो पूरा गल के पूरा एकदम कंपोस्ट बन गया है, जो बर्मी कंपोस्ट होता है ना वही बन गया है। हर साल मेरा ये कलेंचो वाला टब में बर्मी कंपोस्ट बन जाता है। इसमें मैं थोड़ा सा नीम खली ये सब मिला के काफ़ी अच्छा मिट्टी बनाई हूँ। थोड़ा सा बर्मी कंपोस्ट था वो भी डाल दी, थोड़ा चूना था वो भी डाल दी। और इसमें मैं क्या लगाऊंगी अभी आप लोग को दिखाऊंगी। देखिए सब मिठाई के छोटे छोटे डब्बे हैं, तो ये मेरे पास बहुत सारा स्टोर हो गए हैं, तो पेंट करना तो बाद में देखूँगी। लेकिन देखिए अभी जो मैं पौधा लगाने जा रही हूँ उसको कम से कम दस इंच का पॉट में लगाना चाहिए, उससे उसका बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगा। और इसका मिट्टी बहुत अच्छा बनाना चाहिए, क्योंकि विंटर का सबसे खूबसूरत प्लांट होता है और सबका फेवरेट प्लांट होता है। तो देखिए ये पुराना ही पॉट था और ये तो मेरा गार्डनिंग का शुरुआत का है जो ये टूट गया है, तो लगभग अब पाँचवा साल इसका शुरू होने वाला है। और बहुत अच्छा चला, क्योंकि मैं ज़्यादा धूप से इसको बचाते रहती हूँ इस पॉट को। और ए, मेरे पास इसका सात आठ पीस था, तो अब इसको भी खाली की हूँ। और अभी मैं सब आप लोग को दिखाई कि कैसे मैं खाली की हूँ सब इधर उधर। बहुत पौधे को ट्रांसप्लांट कर चुकी हूँ, तब आप लोग को दिखा रही हूँ और क्या लगाने जा रही हूँ। मतलब एक ही चीज़ बार बार दिखाना ठीक नहीं लगता है। और देखिए बहुत अच्छा मिट्टी बन के रेडी हुआ है। और ये मिट्टी वो मिट्टी वो है फ्रेंड्स जो मैं आप लोग से आंगन में धूप में सुखा के दिखाई थी और सब कुछ मिला के रखी थी। तो इसका मैं क्या यूज करूँगी ये मैं टेरिस पे किसी वीडियो में दिखाऊंगी इसको कहाँ डालना है। और एक कलेंचो वाला मिट्टी है, तो इसमें मैं क्या लगा रही हूँ चलिए आप लोग को दिखा रहे हैं। बहुत अच्छा प्लांट है जो कि लगाने नहीं लगाने के चलते उनका ग्रोथ काफ़ी कम हुआ है। मैं जाने से पहले सब रख के गई थी, तो बालकनी में मेरा धूप बिल्कुल भी नहीं आता है, इसके चलते प्लांट अभी छोटा का छोटा ही है। अगर इसको मैं बड़ा बड़ा पॉट दे दूँगी तो बहुत जल्दी ग्रोथ होगा और नवरात्रि तक या छठ तक मुझे काफ़ी अच्छा फ्लावरिंग मिलने लगेगा। तो वही प्लांट मैं लगाने जा रही हूँ। तो कुछ पॉट भी खाली की हूँ, कुछ टॉफ़ी का डब्बे जो आते हैं वो भी खाली की हूँ, जो कोलियस लगे हुए थे, क्योंकि थोड़ा सा बड़े पॉट में लगाते हैं ना तो बहुत अच्छा इसका ग्रोथ भी होगा और फ्लावरिंग भी बहुत होगा। अगर आप लोग के पास डीएपी है तो डीएपी भी डाल सकते हैं, क्योंकि बहुत पसंद है इस प्लांट को। लेकिन मेरे पास अभी डीएपी कुछ भी नहीं है, जो भी था सब मिक्स कर दी। और अभी मैं मंगवाऊँगी ऐसे इतना ज़्यादा कंटिन्यू बारिश होने से मैं कुछ भी फर्टिलाइज़र नहीं डाल पाती हूँ। देखिए ये marigold उसी के साथ का है जो मैं जाने से पहले लगाई थी। देखिए इतने बड़े बड़े हो गए हैं और देखिए ये सब छोटा छोटा सेपलिंग इसी तरह पड़ा हुआ है। तो मैं बहुत सारा अभी देखिए कम से कम तीस चालीस प्लांट है तो मैं जगह जगह लगाऊँगी। देखिए एसेंसवेरिया इस पॉट में था, इस डब्बे में, तो इसमें मैं टावर बनाऊँगी। तो अभी मैं ऐसे ही करके दिखा रही हूँ। देखिए इसमें ये डेविल्स बैकबोन का Cutting लगा था तो वो मैं इसमें लगा दी और सेंसबेरिया को छोटा ऊपर का ढक्कन जो होता है उसमें लगा दी, क्योंकि वो छोटा छोटा डब्बे में भी चल जाता है। और जो बालकनी में रखना है उसको सारे छोटे पॉट में कर रही हूँ। देखिए आप चाहें तो इसको जैसे मन करे वैसे marigold को लगा सकते हैं। देखिए marigold को अगर टेन से ट्वेल्व इंच का पॉट आप देते हैं तो बहुत अच्छा फ्लावरिंग होगा और मिट्टी काफ़ी अच्छा बनाइए। देखिए अभी भी इसके लिए पॉट छोटा ही पड़ेगा, लेकिन अब जो मेरे पास है अभी कर रही हूँ और बाद में मैं और भी मंगवाने वाली हूँ तो वो भी मैं आप लोग से वीडियो शेयर करूँगी। क्योंकि देखिए प्लांट तो फ्री में निकल जाते हैं तो पॉट में ही पैसा लगाना होता है। तो अभी तो घर का बेस्ट में लगा रही हूँ, फिर मैं बहुत जल्दी इन सब के लिए पॉट मंगाऊँगी, क्योंकि बहुत खूबसूरत देखिए marigold और रोज़ ऐसा प्लांट है ना कि जितना भी लगा लीजिए मन भरने वाला नहीं है। तो देखिए मैं धीरे धीरे मैं ऐसे भी सोची थी कि लगा दूँ। देखिए ये सब एक एक लीटर का, ये सब एक एक मतलब एक एक किलो का जो टॉफ़ी का डब्बा आता है वही सब है। मेरे पास बहुत वेस्ट हुआ था तो मैं सब रख दी। और देखिए कोलियस को हटा के इसमें से और इसमें marigold लगाऊँगी और सब टेरिस पे जाएगा। दो चार दिन तो मैं अभी यहीं रखूँगी क्योंकि बहुत छोटा छोटा प्लांट है। और उसके बाद अगर धूप में नहीं रखूँगी तो ऐसे ही छोटा रह जाएगा। अभी अगर मैं इसको धूप में रखे रहती तो कुछ दिन में इसमें फ्लावरिंग होता। और देखिए इसमें भी लगा दे रही हूँ और इसको भी टेरिस पे ले जाके टावर बनाऊँगी, वो मैं दूसरे वीडियो में सेव करूँगी। लेकिन मिट्टी उट्टी भर दी और उसको मिट्टी भर के पूरा दबा दी हूँ कि उसका जो जो पर्दे का रॉड लगाई हूँ वो गिरेगा नहीं। और उसमें कौन सा फ्लावर लगाऊँगी ये टेरिस पर ले जाके मैं आपको वीडियो दिखाऊँगी, लेकिन आज नहीं दूसरे दिन। देखिए ये सब छोटे छोटे मिठाई के डब्बे ही हैं फ्रेंड्स, जो पाँच पाँच पीस का रसगुल्ले आते हैं वही सब है। तो मैं सब यूज कर लेती हूँ कुछ सेपलिंग में कुछ। और जब भी मैं वीडियो बनाने चलती हूँ ना, कुछ ना कुछ हल्ला आते रहता है तो इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि जब टाइम मिलता है तभी ना कोई वीडियो बनाएगा। और देखिए पानी डाल दी, जितना प्लांट यहाँ है उतना और आगे चल के मैं जो बचा है सब टेरिस पे ही लगाने वाली हूँ जगह जगह लगा दूँगी। और इसको कैसे अरेंज कर रही हूँ देखिए, इधर का टेबल मैं खाली की थी, देखिए सब पर अभी रखूँगी चार पाँच दिन तक। और जब ये देखूँगी कि इसमें नया ग्रोथ आ गया तब धूप ले जाऊँगी धूप में, क्योंकि टेरिस पे कभी तो बारिश होता है और कभी इतना तेज़ धूप निकलता है कि पूरा प्लांट जलने लगता है। देखिए इधर जेड प्लांट है, सब का Cutting लगाई थी, काफ़ी अच्छा चल गया। और देखिए सबको मैं सेट कर दी, क्योंकि बरसात में ना नीचे मार्बल पर ये सब पर रखना ठीक नहीं होता है, क्योंकि उसके नीचे से ही कीड़े मकोड़े आने लगेंगे। देखिए कोलियस भी काफ़ी अच्छा चलेगा और जब सेट कर जाएगा कोलियस तो और ढेर सारा इसका छोटा छोटा बॉटल है मेरे पास जिसमें Cutting लगा दूँगी। दो बोरी से भी ज़्यादा मैं रखे हूँ। तो कैसा मेरा वीडियो लगा, पसंद आए तो like share subscribe कीजिएगा। इधर देखिए कड़ी पत्ता सारा सिंगोनियम और ये ड्रेसिना का कितना अच्छा ग्रोथ सब चल रहा है देखिए। और इसी में काफ़ी खुश रहेंगे क्योंकि इनको ब्राइट लाइट मिलते रहता है तो ये काफ़ी खुश रहेंगे। और अभी मैं स्नेक प्लांट को भी ट्रांसप्लांट नहीं की क्योंकि बड़े पॉट का ज़रूरत है, तो अभी मैं मंगवाई नहीं हूँ। अगर आएगा तो ज़रूर आप लोग से शेयर करूँगी। और मेरे पास ये सब डब्बे किचन का पूरा डब्बे चेंज की थी तो बहुत सारे डब्बे खाली हुए थे, तो उन्हीं सब में लगा रही हूँ। बहुत सारे कोल्ड ड्रिंक का बॉटल भी रखूँ रखी डी I Y बनाऊँगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए। Thank you.